Hey foodies, welcome to the Spice Express. Friends, मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ मटर पनीर भुर्जी की बहुत ही टेस्टी, इजी और बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी। ये बहुत जल्दी बन जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। चलिए आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसे। इंग्रेडिएंट्स देख लेंगे। सबसे पहले मैंने करीब डेढ़ सौ ग्राम जितना पनीर लिया है, इसे बहुत ही छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। साथ ही मैंने लिया है करीब आधा कप जितना मटर, मैंने फ्रोज़न मटर लिया है। और ये एक बड़े साइज़ का प्याज है, इसे बारीक चॉप कर लिया है मैंने। एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, इसे भी छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। साथ ही मैंने दो बड़े टमाटर और दो हरी मिर्च की प्यूरी बना ली है। बेसिक मसाले लिए हैं मैंने, जैसे कि सूखा धनिया लिया है मैंने, और लिए हल्दी, लाल मिर्च और काली मिर्च, दो तेज पत्ता लिया है मैंने, और आधा चम्मच जीरा और नमक। साथ ही मैंने लिया है मैगी मसाला। इसका फ्लेवर जो है बहुत ही टेस्टी आता है इस रेसिपी में, और ये ऑप्शनल है, अगर आप ना डालना चाहें तो ना डालें। और ये कुकिंग के लिए मैंने लिया है ऑयल। सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई को गैस पर रखा है। गैस की फ्लेम को ऑन करने के बाद मैंने दो बड़े चम्मच जितना रिफाइंड ऑयल डाला है। आप चाहें तो देसी घी में भी प्रिपेयर कर सकते हैं इसे, लेकिन सरसों के तेल में ना करें। और ऑयल गर्म होने के बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ आधा चम्मच जीरा और साथ ही साथ दो तेज पत्ता। तेज पत्ता का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसमें। इसे हम 10 से 15 सेकंड के लिए आ, इस तरीके से चटकने देंगे। ये देखिए जीरा हमारा चटक गया है। और अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ प्याज। मैंने एक बड़ा साइज़ का प्याज लिया है, इसे बारीक बारीक चॉप कर लिया है। इसे सौते कर लेना है करीब 20 से 30 सेकंड के लिए, ताकि इसका जो है कच्चापन या फ्लेवर जो है कच्चा वो निकल जाए और बहुत ही अच्छा सा प्लीजिंग सा खुशबू आने लग जाए इसमें। तब तक हमें इसे भूनना है मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए ऑयल अच्छा सा हॉट हुआ है और इसमें प्याज बहुत अच्छे से भुन रहे हैं। और अब जो है मैं इसमें ऐड करूँगी मटर। मैंने लिए हैं फ्रोज़न मटर, आप चाहें तो फ्रेश मटर भी ले सकते हैं। और मैंने एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, इसे मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है, इसे भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये देखिए मैंने मटर डाल दिए हैं और साथ ही मैं ऐड करूँगी ये एक मीडियम साइज़ का आलू। तो ये जो रेसिपी है झटपट बनने वाली है, टेस्टी बहुत है और अचानक से कभी मेहमान आ जाएं तो आप ये बना सकते हैं सूखी सब्ज़ी के तौर पर। इसके साथ आप चाहें तो रायता सर्व कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसके साथ दाल सर्व कर सकते हैं, कोई भी रसेदार सब्ज़ी सर्व कर सकते हैं। झटपट बनने वाली पनीर की रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। ये देखिए मैंने इसमें करीब आधा चम्मच जितना नमक डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक डालने से क्या होगा कि आलू और मटर में नमक का फ्लेवर आ जाएगा और साथ ही आलू और जो मटर हैं वो जल्दी कुक हो जाएंगे। इसे हमने ढककर करीब पाँच मिनट तक कुक करना है लो फ्लेम पर। फ्लेम को मीडियम नहीं रखना है, लो ही रखना है।
पाँच मिनट हो चुके हैं, हम चेक करेंगे। ये देखिए, आप हिला कर देखें और करछी की मदद से आलू के पीसेस को इस तरीके से कट करके देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि जो आलू हैं वो हमारे अच्छे से कुक हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे करीब आधा चम्मच जितना सूखा धनिया पाउडर और इसे अच्छे से सौते करेंगे जब तक इसकी अच्छी अच्छी खुशबू ना आने लग जाए और साथ ही इसमें क्वार्टर स्पून जितनी हल्दी पाउडर भी डाल देंगे हम और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब डालेंगे हम इसमें क्वार्टर स्पून जितना लाल मिर्च पाउडर और दो चुटकी जितना काली मिर्च पाउडर। आप स्पाइसेस का जो है अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, टेस्ट के हिसाब से। अगर आप तीखा खाते हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे टोमेटो प्यूरी। मैंने टोमेटो प्यूरी में भी दो हरी मिर्च डाली हैं, इसीलिए मैंने लाल मिर्च की क्वांटिटी कम रखी है। और क्योंकि हम बाद में भी मैगी मसाला ऐड करेंगे, उसमें भी थोड़ा सा मसाला होगा, तो इसलिए लाल मिर्च की क्वांटिटी मैंने कम रखी है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसे हम ढक देंगे ताकि टोमेटोज जो हैं वो ऑयल के साथ अच्छे से कुक हो जाएँ। और एक मिनट बाद जब हम चेक करेंगे तो हम देखेंगे कि ऑयल जो है अच्छे से सेपरेट हो चुका है हमारा टोमेटोज से। इसका मतलब ये है कि टोमेटोज जो हैं हमारे अच्छे से कुक हो चुके हैं। चलिए चेक करते हैं हम। ये देखिए, आप देख रहे हैं ये बबल्स, इसका मतलब है कि टमाटोज अच्छे से कुक हो चुके हैं। मटर और आलू में इसका अच्छे से सारा फ्लेवर जा चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा चॉप किया हुआ पनीर। पनीर को हमने क्रम्बल नहीं करना है, बिल्कुल बारीक बारीक पीसेस में काटना है। अक्सर जब हम भुर्जी बनाते हैं तो पनीर को हम ग्रेट कर लेते हैं या क्रम्बल कर लेते हैं हाथों से। तो ये जो है डिफरेंट स्टाइल की भुर्जी है, इसमें आपको पनीर को क्रम्बल नहीं करना है, बहुत ही छोटे छोटे और पतले पतले क्यूब्स में कट करना है। तो अच्छे से मिक्स करेंगे इसे हम। और ये सब काम जो है हम लो फ्लेम पे करेंगे क्योंकि मसाला ऑलरेडी हमारा कुक हो चुका है, तो फ्लेम को हाई या मीडियम रखने की ज़रूरत नहीं है। ये जो सब्ज़ी है सारी कुक हो चुकी है मोस्टली। तो अब जो है हम इसमें ऐड करेंगे करीब एक चम्मच जितनी क्रीम। मेरे पास ये अमूल की क्रीम है तो मैंने ये ऐड की है। आप चाहें तो इसमें फ्रेश मलाई ऐड कर सकते हैं, जो आपके दूध के ऊपर से आप मलाई इस्तेमाल करते हैं, यूज़ करते हैं, तो वो आप डाल सकते हैं इसमें। अगर आप क्रीम डालना चाहें तो वो भी, इससे इसका टेस्ट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, बहुत ही क्रीमी बनती है ये, तो ये बहुत ही अच्छी लगती है टेस्ट में। और मैंने इसके ऊपर डाल दिया है फ्रेश फ्रेश ग्रीन कोरिएंडर या फिर हरा धनिया। इससे जो है इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा फ्रेश आता है। अब इसके ऊपर मैंने करीब आधा पाउच या आधा चम्मच जितना मैंने इसमें डाल दिया है मैगी मसाला। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें चाहें तो ना डालें। आप चाहें तो किचन किंग मसाला डाल सकते हैं या कुछ भी और। तो ये रेडी हो गई है, इसे हम ढक देंगे और लो फ्लेम पर एक मिनट तक के लिए रख देंगे। ऐसा करने से जो सारे मसाले हैं, जो हमने मैजिक मसाला डाला है, उसका सारा फ्लेवर जो है हमारा सब्जी में आ जाएगा और ऑयल भी सेपरेट हो जाएगा, तो कलर अच्छा आएगा। और ये रेडी हो गई है। इसे आप गरम गरम नान, चपाती, परांठा, पूड़ी, जिस मर्जी चीज़ के साथ एंजॉय करें, आपको ये बहुत पसंद आने वाली है।
झटपट बनने वाली मटर पनीर और आलू की ये भुर्जी ब्रेकफास्ट में खाएँ, लंच में बनाएँ, लंच बॉक्स में पैक करें, खुद खाएँ, मेहमानों को खिलाएँ, चाहे जैसे भी इंजॉय करें या फिर सफ़र में पैक करके ले जाएँ।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाएँ, सब्सक्राइब करें द स्पाइस एक्सप्रेस को और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी। मैं फिर से मिलूँगी एक और टेस्टी रेसिपी के साथ जल्द ही। तब तक के लिए आप सबको हैप्पी कुकिंग।